हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं YouTube channel Nisha charel vlog। तो इस चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा फ्रेंड्स, और like ज़रूर से कीजिएगा वीडियो को पसंद आए तो, और साइड में बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि न्यू न्यू वीडियो आप लोगों को मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज मैं kitchen cleaning का 20 मिनट का टास्क है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। खाना बनाने के बाद दोपहर में जो हम लोग खाना बनाते हैं लंच, तो Afterlunch किचन को किस तरीके से मैं क्लीन करती हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो पहले हम लोगों को खाना बना लेना है, फिर बाद में जितना भी बर्तन है वो धो लेना है सिंक में। सिंक में आप लोग बर्तन धोते हो तो सिंक में पहले बर्तन धो लीजिए, और बाहर चौकड़ी में वगैरह बाहर की साइड धोते हैं तो बाहर बर्तन को रख आइएगा, फिर किचन को क्लीन कीजिएगा। तो मैंने सब्जी है वो एक बाउल में निकाल दी है, एक जो कंटेनर है उसमें निकाल दिया है, और रोटी को भी डिब्बे में फिल कर दूंगी। और जितनी भी सारी किचन काउंटर पर चीज़ें हैं उसको अच्छे से रख दी रख देना है उसकी जगह पर। तो इस तरीके से चीज़ें सारी किचन काउंटर पर से निकाल देने से क्या होता है, किचन काउंटर है वो हम अच्छे से क्लीन कर पाएंगे। तो मेरी रोटियां हैं वो मैं डब्बे में भर रही हूँ ताकि रोटी है वो उसमें डस्ट ना चला जाए, इसी वजह से। तो दूध वगैरह है मैं एक साइड में फ्रिज में रख दूँगी, दूध है, दही है, ये मैंने यूज़ किया है। ये यूज़ की हुई सारी चीज़ों को अच्छे से किचन काउंटर पर से हटा देना है। और ये देखिए इतना सारा डस्ट है मेरा किचन काउंटर पर, क्योंकि सुबह से नाश्ता बनाया है, चाय बनाई है, तो वैसे थोड़ा मोटा मोटा तो मैंने क्लीन किया है जो जितना मोटा मोटा डस्ट था वो, लेकिन अभी खाना बनाने के बाद deep cleaning करना है किचन काउंटर को। तो ये रोटी वाला डिब्बा है, फिर जो मसाला वाला जो डिब्बा है उसको भी अच्छे से पोछे की हेल्प से क्लीन कर लेना है। और अच्छे से क्लीन करने वाली जो चीज़ें हैं उसको अच्छे से पोंछ लेना है। और सूखा कचरा है वो हमें सूखे कपड़े से ही पोंछना है, गीला करके नहीं पोंछना है, वरना जो सारा कचरा है वो गीले कपड़े पे चिपक जाएगा तो पोछा धोने में थोड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो सूखे कपड़े से एक बार अच्छे से किचन काउंटर को पोंछ लेना है। और ये देखिए गैस स्टोव पर जो बर्नर थे उसको भी मैंने हटा दिया है, क्योंकि बर्नर पर भी जो सब्जी हम लोग बनाते हैं तो उसके छिटके वगैरह लग जाते हैं, तो इसी वजह से उसको भी निकाल के सिंक में रख देना है और थोड़ी देर भीगने के लिए रख देना है ताकि अच्छे से आसानी से जो बर्नर है वो क्लीन हो जाएगा। और ये देखिए मैंने विम जेल लिया है kitchen clean करने के लिए, थोड़ा सा मैंने बाउल में ले लिया है, कटोरी में। आप लोग जो स्प्रे आते हैं होममेड बनाए हुए विनेगर और लेमन को मिक्स करके, वो भी आप ले सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि डेली यूज़ में इसका यूज़ करना चाहिए। हफ्ते में एक बार तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डेली बेसिस पे मैं इसको नहीं यूज़ करती हूँ। मैं डेली बेसिस पे इस तरीके से विम जेल को थोड़ा लेती हूँ और इसी का यूज़ करती हूँ। और हार्ड वाला कूचा भी लिया है जो हार्ड हार्ड जो दाग होते हैं उसको निकालने के लिए। वैसे तो हार्ड दाग तो नहीं होते, लेकिन कभी-कभी हो जाते हैं, तो इसीलिए। और इस तरीके का कूचा लेना है आपको। और देखिए ये गैस स्टव को अच्छे से रगड़ रगड़ के साफ़ करना है ताकि जितने भी दाग है वो आसानी से छूट जाए। और एक सूखे कपड़े से मैंने साफ़ कर लिया है। फिर कपड़े को अच्छे से भिगो के अच्छे से निचोड़ लेना है, फिर बाद में अच्छे से क्लीन कर देना है। और कपड़े को बार बार धोते रहना है, वरना वही की वही डस्ट है वो फिर से हमारे किचन बर्नर पर या किचन का स्टोव पर लग जाएगी। तो इसी वजह से एक बार अच्छे से पोंछ के दूसरी बार हमें सिंक पे ले जाके कपड़े को अच्छे से धो देना है ताकि क्लीन कपड़े से दूसरी बार हमें उसको पोंछ सके। तो अभी गैस स्टव है वो क्लीन कर दिया है। पहले हमें गैस स्टव को क्लीन करना है ताकि फिर बाद में हम नीचे वाला किचन काउंटर क्लीन करेंगे और फिर बाद में गैस स्टव को क्लीन करेंगे। तो फिर से जो डस्ट है, जो दाग है वो फिर से नीचे किचन काउंटर पर लग जाए। और ये देखिए गैस की, गैस स्टव की पीछे वाली ये टाइल्स है, किचन की टाइल्स, इसको भी हम सब्जी सब्जी वगैरह में तड़का लगाते हैं तो उसके भी जो तेल के छिटके हैं वो लग जाते हैं उड़ के। तो इसी दीवार को भी हम क्लीन करना बिल्कुल भी नहीं भूलना, इसको भी एक बार ज़रूर से क्लीन कर लेना है। पोछा लगा के एक बार पोछा ज़रूर लगा लेना है। तो पोछा अच्छे से लगाना है, पोछा अच्छे से निचोड़ लेना है पानी में और बार बार हमें पोछे को धोकर फिर यूज़ करना है। इस तरीके से हमें किचन को क्लीन करना है। और ये देखिए एक बार मैंने धो दिया था, फिर दूसरी बार मैंने पोछा को अच्छे से पानी में, बहते पानी में धो धोया है, फिर बाद में उसका यूज़ किया है। तो इस तरीके से हम करते हैं तो किचन है वो बहुत ही आसानी से क्लीन हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए फिर से मैं जो ऊपर की तरह मैंने पोछा था दीवार टाइल्स, तो इसी वजह से फिर से मैंने किचन स्टव को क्लीन कर लिया। और ये देखिए बहुत ही आसानी से जल्दी फटाफट से हमारा किचन है वो क्लीन हो जाता है। तो लंच के बाद हम लोग, लंच के बाद या डिनर के बाद हम लोग इस तरीके से क्लीन करते हैं तो जो किचन हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से हाइजीनिक रहता है और क्लीन भी रहता है। और ये गैस बर्नर है उसको भी हम अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए। आप लोग सुबह में लंच के बाद kitchen clean करते हैं उस टाइम नहीं करना चाहते हो तो कोई बात नहीं, शाम के टाइम भी इसको क्लीन कर दे कर देते हैं तो अच्छा रहता है, ताकि रात के समय क्या है पूरा लंबा टाइम होता है तो जो कॉकरोचेस वगैरह है वो आ जाते हैं, तो इस तरीके से शाम को भी धो देते हैं तो ये बहुत ही अच्छा रहता है। लेकिन मैं अभी लंच के बाद, लंच बनाने के बाद जो Afterlunch cleaning होती है ये किचन की, इस, इसके बाद मैं धो देती हूँ। और ये देखिए सिंक में जितना भी कचरा इस जाली में इकट्ठा हुआ था वो मैंने फेंक दिया। इस तरीके की किचन की जो सिंक होता है, इस तरीके की जाली का आप लोग यूज़ करते हैं तो इसमें कोई भी कचरा अंदर की साइड नहीं जाता है और कुछ भी ऐसे थोड़ा थोड़ा बहुत जाम हो जाता है इस नाली में तो ये झाड़ू आता है लकड़ी वाला, इसका एक लकड़ी तोड़ के इस तरीके से अंदर डालोगे तो जो भी कचरा जमा हुआ होगा वो अंदर चला जाएगा तो हमारा पानी है वो फिर से बहने लगेगा अच्छे से क्लीन होकर। तो ये देखिए मैं, मेरा मुझे लगा कि थोड़ा बहुत पानी जा नहीं रहा है तो इसी वजह से मैंने एक सली तोड़ के अच्छे से डाली अंदर तो फिर से पानी है वो अच्छे से जाने लगा है। और सिंक को भी, सिंक को तो सुबह शाम धोना ही पड़ता है अच्छे से, क्योंकि हम जूठे बर्तन वगैरह रखते हैं तो फिर से इसमें चिकनाई जम जाती है तो सिंक को तो दोनों टाइम धोना पड़ता है। भले किचन काउंटर को हम एक ही बार deep cleaning करें, पर सिंक को तो अच्छे से धोना ही पड़ता है। और एक बार हम नल को भी अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए और साइड की जो दीवार है सिंक की साइड की, उसको भी अच्छे से हम क्लीन कर लेना चाहिए। और आप लोग सिंक में बर्तन धोते हैं तो जो आसपास की ये साइड साइड की दीवार है उसको आप ज़रूर से क्लीन कीजिएगा फ्रेंड्स। और टेप को भी, जिस टेप का आप लोगों ने यूज़ किया है उसको भी अच्छे से धो दीजिएगा कि क्योंकि हम लोग जूठे बर्तन धोए हैं तो हमारा जो हैंड है वो भी क्लीन नहीं हो पाता है, तो जो दाग है वो भी लग जाते हैं। इसी वजह से एक बार टेप को आप ज़रूर से धो दीजिएगा तो अच्छा रहता है, क्योंकि फिर बाद में रात के टाइम कॉकरोचेस और कोई भी कीड़े मकोड़े है वो आता है तो जो आता है तो वो फटाफट से उसका जो घर है वो बना लेते हैं उसी जगह पे, तो इसीलिए अच्छे से क्लीन कीजिएगा। और ये देखिए क्लीन मैंने कर दिया है सिंक को, तो अच्छे से पानी भी जाने लगा है। और अब सूखा कपड़ा लेके फिर से एक बार मैं पोंछ रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप भी अपना kitchen cleaning 20 मिनट, वैसे किचन क्लीन करने में कम से कम 20 मिनट तो लगता है, मुश्किल से 20 मिनट लगता है, इससे ज़्यादा नहीं लगता है। और आप लोग सिंक में पहले बर्तन धो के क्लीन करेंगे तो कम से कम 30 मिनट लगेगा। और बाद में देख, देखिए सब मेरा क्लीन हो गया है तो एक बिल्कुल सूखा कपड़ा लिया है और गैस स्टव को अच्छे से क्लीन कर दिया है सूखे कपड़े से, क्योंकि गैस स्टव है वो गीले कपड़े से हम पोंछा था तो इसी वजह से इसमें थोड़े थोड़े दाग तो नहीं लेकिन पानी के दाग है वो दिख रहे थे। तो इस तरीके से सूखे कपड़े से हम पोंछने से क्या होता है, इसमें एकदम क्लीन एंड नीट तरीके से अच्छा सफाई हो जाती है। तो ये देख सकते हैं आप, एक ही चीज़ में मैंने ये पूरा किचन काउंटर है वो एकदम चकाचक कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं एकदम चमक रहे, अंदर हमारा चेहरा भी दिख रहा है इस तरीके से। तो एक बार हमें इस तरीके से हमारा किचन है वो अच्छे से ज़रूर क्लीन करना चाहिए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरीके से एक ही चीज़ से अपना किचन है वो बहुत ही आसानी से क्लीन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिए।